chole तो आपने बहुत तरीके से बना के खाए होंगे। इस तरीके से अगर आपने एक बार chole बना लिए तो आप हमेशा इसी तरह से बनाएंगे। ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही ईजी और मज़ेदार रेसिपी है ये chole की। chole बनाने के लिए आप chole को अच्छे से भिगो के रख दें रात भर के लिए। ओवरनाइट अगर आप सोक कर देते हैं chole तो वो अच्छे ही बनते हैं और जल्दी भी बन जाते हैं, या फिर सात से आठ घंटे के लिए आप भिगोएं। अब आपको इसमें डाल देना है टमाटर। chole को सीधा धो के प्रेशर कुकर में डालें, फिर इसमें टमाटर डाल देते हैं। दो medium साइज़ के टमाटर हैं, दो छोटे साइज़ की प्याज डाल देते हैं। सीधा सारी चीज़ें आपको कुकर में डाल देनी है। और ये अदरक भी डाल देते हैं, थोड़ी सी लहसुन डाल देते हैं, सात से आठ यहाँ पे लहसुन की कलियाँ हैं। जो हम मसाला यूज़ करते हैं chole बनाने के लिए सब कुछ इसी में डाल देना है। साथ ही में मैंने दो हरी मिर्ची डाल दी है और तीन cup पानी डाल देते हैं, क्योंकि हमें chole को बॉईल भी करना है। अब आपको इसमें जीरा भी डाल देना है। आधा छोटा चम्मच हम जीरा डाल देते हैं, बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा जीरा से। साथ ही में दो सूखी वाली लाल मिर्चें डाल देते हैं और ये हरी elaichi डाल देते हैं। दो हरी elaichi हैं, बेसिकली हम यहाँ पे थोड़े से खड़े मसाले डालेंगे। अब आपको इसमें लौंग डाल देनी है, तो दो चार लौंग डाल दें इसमें और साथ ही में काली मिर्च डाल देते हैं। हम यहाँ पे खड़े मसाले डाल तो ज़रूर रहे हैं, लेकिन क्वांटिटी कम ही रखेंगे, बहुत ज़्यादा आपको भरने नहीं है खड़े मसाले। मैंने यहाँ पे एक चक्री फूल डाला, थोड़ी सी दालचीनी डाली और एक तेज़पत्ता डाल दिया है। इसी के साथ इसमें नमक ज़रूर डालें, क्योंकि जो chole हैं वो अच्छे से बॉईल हो पाएंगे। फिर मैंने एक छोटा चम्मच यहाँ पे घी डाल दिया है, आप चाहें तो ऑयल भी डाल सकते हैं। इससे जो पानी है वो बिल्कुल भी बाहर नहीं आएगा और सारी चीज़ें अच्छे से मॉइस्ट रहेंगी। अब आपको इसमें सीटियाँ लगानी है। यहाँ पे कम से कम चार से पाँच विसल लगाएं और आप देखिए chole भी अब अच्छे से बॉईल हो चुके हैं और जितनी भी चीज़ें थी उनका सारा फ्लेवर आ चुका है, खास करके इन खड़े मसालों का। आप चाहें तो इनको निकाल सकते हैं, ये आपके मुंह में नहीं आएंगे जब आप chole बनाएंगे। तो chole खाते समय बहुत से लोगों को शिकायत होती है कि खड़े मसाले मुंह में आते हैं, तो आप अच्छे से उनको निकाल सकते हैं। फिर आपको ये जो प्याज, टमाटर, लहसुन, अदरक सारी चीज़ें हैं ये आपको निकाल लेनी है। ये बिल्कुल अच्छे से ना इसमें घुट चुकी हैं, इनका फ्लेवर भी आ चुका है और ये इनका हम मसाला भी तैयार कर लेंगे। ये मल्टीपल काम करेंगे। chole में बहुत अच्छा फ्लेवर आ गया है इस टाइम पे, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। तो ये जो सारी चीज़ें हमने निकाली हैं, मैंने यहाँ पे लाल मिर्ची भी निकाल ली है, इसे नहीं फेंकें, इसे भी निकाल लें, इसे हम पीसेंगे। और ये जो chole और पानी है इन्हें अलग निकाल दें। अब ये जो हमने मसाला निकाला है इसे आपको पीसना होगा। लहसुन, अदरक, हरी मिर्ची, लाल मिर्ची, प्याज, टमाटर सब कुछ निकाला है, सिर्फ खड़े मसाले को छोड़ के। थोड़ा सा पानी डाल के इसे ब्लेंड कर लेते हैं, इसका पेस्ट तैयार कर लेते हैं। लाल मिर्ची का वजह से बहुत अच्छा मसाला तैयार हुआ है। फिर आपको सीधा प्रेशर कुकर में ऑयल डालना है, थोड़ा सा जीरा डालना है, कोई खड़ा मसाला नहीं डालना है क्योंकि ऑलरेडी फ्लेवर आ चुका है उनका। फिर इसमें थोड़ी सी hing डाल देते हैं और ये जो तैयार किया हुआ मसाला है ये आपको डाल देना है। इस मसाले का कलर भी बहुत अच्छा आया है क्योंकि हमने इसमें लाल मिर्ची को भी पीसा है ना, उसके वजह से बहुत अच्छा कलर आया है। अब आपको बहुत ज़्यादा मिर्ची नहीं डालनी है क्योंकि हरी मिर्ची भी पिसी हुई है, लाल मिर्ची भी पिसी हुई है, नहीं तो ये बहुत तीखे हो जाएंगे। फिर आपको यहाँ पे थोड़ी सी हल्दी डाल देनी है, साथ ही में डाल देते हैं धनिया पाउडर।
और ये Garam masala डाल देते हैं थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा मसाले भी नहीं डालने पड़ेंगे आपको। साथ ही में मैं यहाँ पे एक छोटा चम्मच डाल रही हूँ chana masala. Chana masala नहीं है तो किचन किंग मसाला डाल सकते हैं। फिर मैंने यहाँ पे डाली है काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, जिसकी वजह से chole की ग्रेवी का जो कलर है वो अच्छा आएगा, इसमें तीखा नहीं होता है। आप यहाँ पे बहुत ज़्यादा लाल मिर्ची नहीं डालें, सिर्फ कलर वाली डाल लें। उससे क्या होगा, थोड़ा सा कलर अच्छा आ जाएगा और तीखा नहीं होगा, क्योंकि इसमें पहले से ही हरी मिर्ची और लाल मिर्ची हमने डाली हुई है। थोड़ा सा मैंने पानी डाला है। इस मसाले को अब अच्छे से भून लेते हैं। ढक्कन को ऐसे ही बंद कर दें। हल्का सा मैंने ढक दिया था सिर्फ, और आप देखिए दो तीन मिनट के अंदर ये जो मसाला है भुन के तैयार हो गया है। सूखे मसाले की क्वांटिटी इसलिए कम ही रखेंगे क्योंकि खड़े मसालों का बहुत अच्छा फ्लेवर पहले ही आ चुका है इनमें। थोड़ी सी हम क्या करते हैं, Kasuri methi डाल देते हैं। chole में Kasuri methi का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है, बस थोड़ा सा ही डालें Kasuri methi. इसके बाद इसे हम चलाते हुए थोड़ा सा भून लेते हैं। मसाला भूनने के बाद आपको ये chole और इसके साथ जो ये पानी है वो डाल देना है। तो आप देखिए हमने सारे खड़े मसाले निकाल लिए हैं, जिसकी वजह से वो मुंह में भी नहीं आएंगे और फ्लेवर बहुत अच्छा आ गया है। फिर मैंने अलग से एक cup पानी और डाला है और नमक डाल दिया है और अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अगर आप चाहते हैं आपकी chole की कंसिस्टेंसी पतली रहे तो दो cup पानी भी डाल सकते हैं। ढक्कन लगा के इसमें दो तीन विसिल लगा लेंगे। दो तीन सीटी आने तक इसको अच्छे से पक जाने दें। अब आपको कुकर खोलना है, लेकिन एकदम नहीं खोलें, जब इसका प्रेशर निकल जाए उसके बाद चेक करें। अभी देखिए chole हमारे बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लग रहे हैं इस टाइम पे, और सच बताऊं तो खुशबू तो बहुत ही अच्छी आ रही है। आपने देखा इनको बनाना कितना आसान था, बिल्कुल यूनिक तरीका है इसे बनाने का और बहुत ही ईजी तरीके से हमने इनको बना के तैयार कर लिया है। लास्ट में आपको हरा धनिया डालना है और chole हमारे बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। ज़रूर ट्राई करें इस तरीके से। आप इन छोलों को खाएं पूड़ी के साथ, पराठे के साथ, रोटी के साथ या राइस के साथ। ये बहुत ही ज़्यादा खाने में टेस्टी लगते हैं। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें।